जी बच्चों, अब हम करेंगे क्वेश्चन नंबर 2। तो देखें क्वेश्चन नंबर 1 में 3 वैल्यू थी, क्वेश्चन नंबर 2 में 4 वैल्यू आ गई। जैसे ये क्वेश्चन नंबर 2 का पार्ट 1 है, 5ax minus 3ay minus 5bx plus 3by। तो अब आप इसमें गौर करें कि 4 वैल्यू हैं। जब 4 वैल्यू आ जाएंगी तब आप दो दो में कॉमन लेंगे। अब इन दो में आप देखें तो a common आ रहा है, a इनमें से निकाल देंगे तो बाकी बचेगा 5x minus 3y। इसी तरह इन दोनों में आप देखें तो माइनस b common आ रहा है, माइनस से माइनस ख़त्म और b से b गया, 5x बच गया, प्लस माइनस माइनस b ख़त्म, 3y। तो आप ज़रा देखें 5x minus 3y दोनों में सेम है, तो ये हम कॉमन ले लेंगे माइनस 3y और ये a minus b, ये इसका आंसर आ जाएगा। तो सेम इसी तरह से क्वेश्चन नंबर 2 भी है, 3 भी है, क्वेश्चन नंबर 4 मैं करता हूँ जी। अब देखें जी क्वेश्चन नंबर 2 का पार्ट 4। तो इसमें ये लहदा लहदा हमें पेयर बनाए हुए हैं लेकिन ये सेम नहीं है। अब हम क्या करेंगे, z को इनके साथ मल्टीप्लाई करेंगे, x को इनके साथ करेंगे। तो z x से होगा तो ये हो जाएगा x square z minus फिर ये y square z हो जाएगा, प्लस एक्स वाई से होगा तो एक्स वाई स्क्वेयर, फिर x इसके साथ होगा तो माइनस एक्स जी स्क्वेयर। तो अब आप क्या करेंगे, एक्स जी और एक्स जी वाली वैल्यू को लहदा कर लेंगे और जो y वाली वैल्यू है उसको आप लहदा कर लेंगे। पहले आप x की रखेंगे क्योंकि इधर पहले x आ रहा है, तो माइनस वाई स्क्वेयर जी। तो इन दोनों में आप देखें तो एक्स जी कॉमन आ रहा है, तो एक x निकल जाएगा, एक बच गया, z से z ख़त्म, x से x ख़त्म, एक z बच जाएगा, प्लस सॉरी। अब इन दोनों में देखें तो आपको कॉमन आ रहा है जी वाई स्क्वेयर, तो वाई स्क्वेयर से वाई स्क्वेयर ख़त्म, x minus जी आ गया, तो ये हमारे पास कॉमन आ जाएगा और ये x z plus y square, ये इसका आंसर आ गया।